स्टूडेंट्स, आज नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेके आए हैं एक्सरसाइज सेवन क्यू का। हरस्वरूप शर्मा के लगातार क्वेश्चंस बुक के लगाए जा रहे हैं। इसमें हमने क्वेश्चन लिया है question number third, one upon two plus sine two x. Integration solve करेंगे तो इसमें वन टू का टू रहेगा, साइन टू एक्स का फॉर्मूला आपको पता होता है, two sine x into cos x और डी एक्स। अब इसे आप सॉल्व करोगे उसके लिए टू कॉमन ले लो नीचे से, तो ये हो जाएगा आपका two one plus sine x into cos x और ऊपर क्या रहेगा डी। अब टू कॉमन लोगे तो आपका ये वन अपॉन टू और one plus sine x into cos x. Solve करने के लिए क्या करोगे, कॉस स्क्वायर एक्स कॉमन लोगे, तो जैसे ही कॉस स्क्वायर एक्स कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा आपका cos square x one upon cos square x और इधर sine x into cos x upon cos square x d x. Clear है? One upon cos square x equal क्या होता है, one upon cos square x equal sec square x, one upon cos square x equal sec square x और कॉस से cos cancel, sine upon cos equal tan और क्या हो गया है डी एक्स। अब इसे आप कन्वर्ट करोगे तो वन अपॉन टू और सेक स्क्वायर एक्स का सेक स्क्वायर एक्स और सेक स्क्वायर एक्स को क्या लिखोगे ट्रिग्नोमेट्री के हिसाब से, one plus tan square x plus tan x d x. अब क्या करेंगे, टेन एक्स को क्या मानेंगे, टी। टेन एक्स को टी क्यों मान रहे हो, क्योंकि इसका अवकलन आपको दिया गया है। टेन एक्स का अवकलन क्या है, सेक स्क्वायर एक्स, तो इस हिसाब से ये आपको मिल जाएगा sec square x d x equal d t. Put up कर लीजिए तो ये रहेगा आपका सेक स्क्वायर, ये रहेगा डी टी और one plus t square t square plus t. अब आपको पार्शियल फ्रैक्शन आपने पिछली एक्सरसाइज में पढ़ी होगी, उस हिसाब से क्या होगा, ये वन अपॉन टू का वन अपॉन टू होना चाहिए, वन का वन होना चाहिए। और इसे आप सीरीज के अकॉर्डिंग लिखोगे तो क्या लिख पाओगे, T square plus T plus one, और क्या हो गया है डी टी। अब इसे सॉल्व करोगे तो वन अपॉन टू का वन अपॉन टू और ये वन। अब इसमें आपको पड़ा होगा x के गुणांक का हाफ का स्क्वायर आप ऐड करोगे और सब्ट्रैक्ट करोगे, तो इसमें t है तो वैसे t का कर लो। t का कोफिशिएंट क्या है, वन है, वन का हाफ क्या होता है one upon two, one upon two का स्क्वायर वन बाई फोर, तो ये t one by four add करो, वन बाई फोर सब्ट्रैक्ट कर दो, प्लस वन का प्लस वन हो गया और डी टी का और डी टी हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, आगे बढ़ाएंगे तो A square B square two A B formula create हो गया है। ये वन का वन, ये हो गया t plus one upon two का होल स्क्वायर। जब आप इसे खोलोगे तो ये आपको ये मिल जाएगा। इसे सॉल्व कर लो तो इसका आएगा प्लस तीन बटे चार, यहाँ तो फ्रैक्शन सॉल्व हो गई है। तो ये लिख दोगे आप वन अपॉन टू, और इसे आप चाहो तो टी डैश भी मान सकते हो और शॉर्टली कर दो अगर, तब भी आपका ये हो जाएगा। थ्री को क्या लिखोगे, रूट थ्री लिखोगे, फोर को टू, रूट थ्री टू का होल स्क्वायर हो गया। फॉर्मूला पुनः वो अप्लाई हो जाएगा आपका, one upon A tan inverse x upon A. तो आप इसमें देखो वन अपॉन टू का वन अपॉन टू और वन अपॉन ए, ए की जगह क्या काम कर रहा है इसमें रूट थ्री बाई टू, तो ये one upon root three by one upon A और tan inverse x upon A, तो tan inverse x upon A, जो एक्स बोला जा रहा वो आपका t plus one upon two है, तो ये रहेगा t plus one upon two और ए, ए की जगह क्या बोला जा रहा रूट थ्री बाई टू, इसको रूट थ्री बाई टू, इसे टू से टू कैंसिल हो जाएगा और टेन इनवर्स इसे सकते हो टू टी हो जाएगा plus one upon two root three upon two, two से टू पुनः cancel, one upon root three tan inverse two T plus one upon root three. Question था आपका एक्स में, कन्वर्ट किस में हो गया टी में, तो आप पुनः रिट्राई करके उसे एक्स में कन्वर्ट करो, one upon root three tan inverse. अब आप जिसको टी मान के चल रहे थे टी, टी बराबर क्या, टेन एक्स। तो इसको क्या लिख दोगे आप, टेन टू टी है तो two into tan x plus one upon root three plus c. अब होने को इसका इन्वर्स भी सॉल्व हो सकता है, अदरवाइज ये भी आपका सॉल्यूशन माना जाएगा क्योंकि integration सॉल्व हो गया है। तो पूरे क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हो और एग्जाम की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। Thank you.